Hello students, welcome to Adroit competitive classes. Adroit competitive classes में आपका स्वागत है भाई। ठीक है, तो आज हम हमारे उसी टॉपिक के साथ मिले हैं जो हमारा लास्ट क्लास में चल रहा था, and that is plant kingdom. आपको पता ही है कि प्लांट किंगडम के हमारे कुछ क्वेश्चंस तो हमने लास्ट क्लास में सॉल्व कर लिए थे और जो बाकी बचे हुए सवाल आपके रहते हैं वो हम आज की क्लास में सॉल्व आपके कर लेंगे। ठीक है भाई, हमारी आज क्लास है 28 और इससे पहले आपकी क्लास जो है वो 27 यानी कि 27 क्लासेस आपकी जो है वो कंप्लीट हो चुकी हैं। तो 27 क्लासेस आपकी कंप्लीट हो चुकी हैं, तो आप ध्यान रखो कि 27 की 7 क्लासेस आप लोग देखें, टाइम से रिवाइज करें और बहुत अच्छे से पढ़ें। ठीक है, इसमें हमारा क्या टारगेट था? इसमें हमारा टारगेट था कि 60 डेज़ में आपको जो है मैं साइंस को कंप्लीट कराऊंगी। साइंस में आपका बायो भी है, फिर केमिस्ट्री भी आएगा, फिर फिजिक्स भी आएगा। तो इसमें सबसे पहले मैंने बायो स्टार्ट किया और सबसे ज़्यादा टाइम मैंने बायो को दिया, क्योंकि बायो के सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो है वो आपके पेपर में पूछे जाते हैं। सबसे ज़्यादा सवाल आपके पेपर में बायो के जो है वो पूछे जाते हैं, इसीलिए बायो मैंने सबसे पहले स्टार्ट किया। ठीक है भाई, तो आज हम हमारा प्लांट किंगडम को ही कंटिन्यू करेंगे और जिन जैसे प्लांट किंगडम अभी चल रहा है, उससे पहले आपका एनिमल किंगडम चल रहा था, तो ये ऐसे टॉपिक हैं जहाँ पे आपका कंटेंट वाली चीज़ कम होती है, जहाँ पे आपके रटने वाली इफेक्ट वाली चीज़ें ज़्यादा होती हैं। तो मैं आपको यहाँ पे क्या कर रही हूँ, यहाँ पे मैं कोशिश कर रही हूँ कि मैं आपको मैक्स टू मैक्स एक क्लास में जितने हो सकते हैं उतने पीवाईक्यू देने की कोशिश कर रही हूँ। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। ये हम लोगों का बैच है, हम पांचों टीचर्स आप लोगों के लिए बैच लेकर आए हैं, यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री है, तो सारे बच्चे जो हैं वो टाइम से क्लास में आएँ, टाइम से जो है वो बैच ज्वाइन करें। 11 बजे से जो है वो आपका चैनल पे क्लासेस शुरू हो जाते हैं और फिर शाम तक आपकी क्लासेस जो हैं वो डलती रहती हैं। ठीक है, बैच का नाम क्या है? हमारे बैच का नाम है SSC GD mission safalta batch. तो SSC GD mission safalta batch मतलब आप लोगों को सफल करा के ही मानेंगे। बिल्कुल आप लोगों की सफलता के लिए बहुत बहुत मेहनत कर रहे हैं सारे टीचर्स, लेकिन आप लोगों को भी सारे टीचर्स के साथ जो है मेहनत करनी पड़ेगी। ठीक है भाई, तो सारे बच्चे आप मेहनत करें टीचर्स के साथ, और जब टीचर्स के साथ बच्चे मेहनत करते हैं ना, टीचर भी मेहनत करता है, बच्चे भी मेहनत करते हैं, तो आपको सफलता जो है वो ज़रूर ज़रूर मिलती है। ठीक है भाई, क्लियर है? तो आगे बढ़ते हैं। ये आज का हमारा पहला सवाल है, which of the following are the most primitive non vascular plants. तो कौन से इनमें से सबसे आदिम गैर संवहनी वाले पौधे हैं, यानी कि ऐसा पौधों की कौन सी कैटेगरी है जो सबसे पुराने हैं, जो डेवलपमेंट में सबसे पुराने हैं। आपको पता है कि जब किसी भी चीज़ का फर्दर डेवलपमेंट ऐसे करके आगे चलता जाता है, डेवलपमेंट ऐसे आगे करके बढ़ता रहता है, तो आप आपकी जो डेवलपमेंट की कॉम्प्लेक्सिटी है, कॉम्प्लेक्सिटी है वो बढ़ती जाती है, कॉम्प्लेक्सिटी वो बढ़ती जाती है। जैसे हमने अपने एनिमल किंगडम में पढ़ा था कि जंतुओं की कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ती जाती है। पहले जीव कैसा होता था, पहले जीव आपका यूनिसेलुलर होता था, फिर टिश्यू बेस्ड होने लग गया, मतलब मल्टी सेलुलर होने लग गया, फिर ऑन ऑर्गेनल बेस्ड होने लग गया, उसके बाद आपका पूरा ही एक ऑर्गेनिज्म ऐसे बन गया जिसमें बहुत सारे ऑर्गेनल सिस्टम्स एक साथ मिलके काम कर रहे हैं, जैसे कि हम आज के टाइम के एनिमल्स, ठीक है, बहुत डेवलप्ड और बहुत कॉम्प्लेक्स डेवलपमेंट के अंदर आते हैं। तो वैसे ही करके आपके जो पौधे भी हैं वो बहुत ही कॉम्प्लेक्स और उसकी फॉर्म में आज के टाइम पे आ चुके हैं, जो हमारे आज के टाइम के एंजियोस्पर्म्स हैं वो सब, ठीक है। तो कौन सा ऐसा इसमें से पौधा है, तो आंसर इसका आ जाएगा ए, यानी कि ब्रायोफाइट्स। ब्रायोफाइट्स हमने पढ़ा था जिसमें हमने मॉसेस वगैरह पढ़े थे, लीवर वॉट्स वगैरह पढ़े थे। एक ऐसे पौधे होते हैं जिनके अंदर वेस्कुलर बंडल यानी कि संवहन नलिकाएं नहीं होती हैं, ठीक है, गैर संवहनी पौधे होते हैं, यानी कि इनमें जाइलम और फ्लोएम उपस्थित नहीं होता है। आगे बढ़ते हैं, ये इसका एक्सप्लेनेशन है, ये आप लोग पढ़ सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, which of the following are non vascular flowerless plant in the taxonomic division of bryophytes. तो मैंने आपको बताया है कि गैर संवहनी पुष्प रहित पौधों में ब्रायोफाइट के वर्गीकरण में इनमें से कौन सा वर्ग आता है। मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो आपके ब्रायोफाइट्स होते हैं, जो आपके ब्रायोफाइटा होते हैं, ब्रायोफाइटा, जो आपके ब्रायोफाइटा होते हैं उनके दो वर्ग होते हैं। कौन कौन से वर्ग होते हैं? एक तो आपका होता है लीवर वॉट, एक तो आपका क्या होता है लीवर वॉट, और दूसरा आपका कौन सा होता है, दूसरा आपका होता है मोसिस, दूसरा आपका कौन सा होता है मोसिस, ठीक है। तो एक आपका लीवर वॉट होता है, दूसरा आपका क्या होता है मोसिस होता है, उसमें दूसरा आपका मोसिस होता है। लीवर वॉट आपको मैंने पता है एक बड़ा सा, इतना बड़ा सा एक पौधा था, उसमें दो भाग थे, एक आपका स्त्री भाग था, एक पुरुष भाग था, ऐसे करके मैंने आपको दिखाया था। और मॉसेस के बारे में मैंने आपको क्या बताया था कि जो आपके पोलर रीजन्स होते हैं, जो आपके माउंटेन रीजन्स होते हैं, और जो पहाड़ों पे जो आपकी घास बिछी रहती है, पहाड़ों पे एक मतलब कालीन के तरीके से एक घास बिछी रहती है, वो आपके मोसेस होते हैं, ठीक है। तो ये दोनों कैटेगरी किसकी है आपकी, ब्रायोफाइट्स की ये दोनों कैटेगरी है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है the numerical taxonomy of plant is based on which of the following. पौधों की संख्यात्मक वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस पर आधारित है? तो ऑप्शन नंबर वन है ऑल ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स, यानी कि जितने भी ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक हैं हम सब पे ध्यान दे के ही पौधों को कैटेगराइज करते हैं। दूसरा केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स, यानी कि रासायनिक घटक, यानी कि सिर्फ हम केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट को ही देखते हुए ही पौधों को जो है वो कैटेगराइज कर देते हैं। फिर स्ट्रक्चर के बेस पे, यानी कि संरचना के बेस पे, कि सिर्फ उनकी संरचना के बेस पे ही हम पौधों को कैटेगराइज कर देते हैं कि ये ब्रायोफाइटा में जाएगा, ये टेरिडोफाइटा में जाएगा, ये थैलोफाइटा में जाएगा, ऐसे करके, या ये एंजियोस्पर्म में जाएगा, ये जिम्नोस्पर्म में जाएगा, ऐसे करके, ठीक है। अगला है क्रोमोसोम नंबर, या फिर सिर्फ गुणसूत्रों की संख्या के आधार पर हम ऐसा करते हैं।
तो हम किसी एक बेस पे ऐसा काम नहीं करते हैं कि हम पौधे को किसी कैटेगरी में डालें। पौधे को किसी भी कैटेगरी के अंदर डालने के लिए हम बहुत सारी चीज़ों को उसके अंदर ऑब्जर्व करते हैं कि उसकी कौन सी चीज़ किसमें आपकी मैच हो रही है, कौन सी चीज़ कहाँ उसकी मैच हो रही है। तो ऐसे करके हम चीज़ें करते हैं। तो आंसर हमारा जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि ऑल ऑब्जर्वेबल कैरेक्टरिस्टिक्स, कि जितने भी आपके अवलोकन करने लायक हमारे पास बिंदु होते हैं, पॉइंट होते हैं, हम सबको ऑब्जर्व करते हैं और उसके बाद हम किसी भी पौधे को किसी भी एक पर्टिकुलर कैटेगरी में डालते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, what is the nut of an oak tree called. जो ओक ट्री का जो नट होता है, नट यानी कि फ्रूट, ठीक है, जो ओक ट्री होता है, आपने ओक ट्री देखा होगा, आपने ओक ट्री देखा होगा, ठीक है, ओक का जो पेड़ होता है, जो ओक ट्री होता है, उस पर एक फ्रूट लगता है, एक नट, नट लगता है, मतलब नट का मतलब है एक बीज टाइप का लगता है, इसलिए उसको नट कहते हैं, ठीक है। बट एक फ्रूट लगता है तो उस फ्रूट को क्या कहते हैं, उस फ्रूट को कहते हैं अकॉर्न, अकॉर्न, ठीक है, यानी कि बलूत का फल, उसको कहते हैं बलूत का फल। देखो ये देखो, ये मैं आपको फोटो दिखाती हूँ, ये आपका है ओक ट्री, ये क्या है, ये आपका ओक ट्री है और इस ओक ट्री के ऊपर ये वाला आपका फल लगता है, ये वाला आपका फल लगता है इस ओक ट्री पे, और इस फली को क्या कहते हैं, इस फल को ही कहते हैं अकॉर्न, यानी कि बलूत का फल। इस फल को ही क्या कहते हैं, अकॉर्न कहते हैं, यानी कि बलूत का फल कहते हैं। ऐसे कलर का ये इस पे, ऐसे टाइप का ये इस पे नट्स लगते हैं, जैसे नट्स आपके मूंगफली वगैरह होते हैं ना, ऐसे क्रैक करके टूट के और फिर अंदर से इनके फ्रूट आता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है which of the following is not a part of flower. तो इसमें से कौन सा फ्लावर का पार्ट नहीं है। तो देखो मैंने फोटो ही लगा दी है तो सीधी सी बात है, आपको यहीं से पता चल जाएगा। पहला है स्टैमन, स्टैमन यहाँ पे आपको दिख रहा है कि स्टैमन तो पार्ट होता है, ठीक है, स्टैमन पार्ट होता है। स्टैमन किस, कौन सा पार्ट होता है, स्टैमन आपका मेल पार्ट होता है, स्टैमन आपका मेल पार्ट होता है, ठीक है। मेल पार्ट आपका दो भागों से मिलकर बना होता है, एंथर जो ऊपर होता है, परागकण जिसको कहते हैं, परागकण जिस पे पड़े होते हैं, और दूसरा आपका फिलामेंट मतलब जिससे डंडी से वो जुड़ा रहता है, और पूरे भाग को स्टेमन कहते हैं। दूसरा आपका है आ, पेट, आ, पेटीले, आपको पेटीले इसमें कहीं दिख रहा है? नहीं दिख रहा। तीसरा आपका क्या है, सेपल, सेपल आपको इसमें कहीं दिख रहा है? सेपल कहीं दिख रहा है? ये दिख रहा है, देखो सेपल, सेपल अलग से, मतलब ये जो आपके ये ग्रीन ग्रीन से निकल आते हैं, दैट इज सेपल। फिर पिस्टल आपको दिख रहा है, तो बिल्कुल दिख रहा है पिस्टल। जो फीमेल पार्ट होता है उसको पिस्टल कहते हैं, किसी भी फ्लावर में जो फीमेल पार्ट होता है उसको कहते हैं पिस्टल, ठीक है, क्लियर है। तो आंसर क्या आ जाएगा, answer option number B, option number B. आप साफ साफ देख पा रहे हो कि ऑप्शन नंबर बी इस पौधे के फोटो में नहीं दिख रहा है, ठीक है भाई।
आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है Camellia sinensis is a plant that produced. तो कैमेलिया साइनेसिस एक पौधा है जो पैदा करता है। पहला तो आपको पता होना चाहिए कि कैमेलिया साइनेसिस किस चीज़ की नस्ल है। तो ये एक टी प्लांट होता है, एक टी प्लांट होता है। तो अगर ये एक टी प्लांट होता है तो फिर ये क्या आपका बनाएगा? ये देखो, ये tea plantation museum, tea plantation museum, tea की हिस्ट्री, ये सब कुछ आपको केरला वाले एरिया में जाओगे ना तो केरला वाले एरिया में आपको ये सब कुछ जो है वो देखने को मिलेगा। और वहाँ आपको हर जगह टी, हर जगह चाय, चाय का बागान, चाय का बागान, चाय उगाई हुई है। पौधों में भी, गमलों में भी उन्होंने चाय उगाई हुई है, हर तरफ उन्होंने चाय उगाई हुई है। और आप जहाँ जाओगे, जिस रेस्टोरेंट में जाओगे, वहाँ आपको पूछेंगे क्या आपको स्पेशल केरला की मसाला चाय पीनी है, तो आपको मसाला चाय तो इतनी पूछी जाएगी, और उस मसाला चाय में वो पता नहीं क्या क्या डालते हैं, वो बिल्कुल कड़वी बनती है भाई, ठीक है। हमारी जैसी चाय, जैसे हम इधर नॉर्थ इंडियन पीते हैं, वैसी चाय वहाँ बिल्कुल भी नहीं पीते, अजीब सी चाय बनती है वहाँ की। तो, तो आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, टी आ जाएगा इसका आंसर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following is a characteristic of fibre in relationship to plant anatomy. यानी कि पादप शरीर रचना के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा रेशो का, रेशो की कौन सी विशेषता नहीं है। मतलब कि जब आपका पौधा बनता है, ठीक है, पादप शरीर रचना के संबंध में जब आपका पौधा बनता है तो रेशो यानी कि फाइबर जो होते हैं, जो फाइबर होते हैं उनकी कौन सी विशेषता, कौन सा कैरेक्टरिस्टिक फाइबर्स का नहीं है। पहला है पॉसेस ओनली पिटेड थिंकिंग, केवल गर्तित मोटाई युक्त, मतलब कि मोटे मोटे गर्त वाली मोटाई के होते हैं। फिर तिरछे छोर वाली दीवारें होती हैं, मतलब जो रेशे बनते हैं उनके बारे में बात हो रही है। संचालन के लिए जिम्मेदार हैं, यांत्रिक सहयोग भी प्रदान करते हैं। कौन? रेशों के बारे में बात हो रही है। इनमें विभिन्न लघुकृत कोशिकाएं होती हैं। तो इसमें से एक मिनट, इसमें से इन्होंने क्या पूछा है? इन्होंने पूछा है विच ऑफ द फॉलोइंग, मतलब ठीक कौन सा है, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन से रेशा की विशेषता है। तो विशेषता हमारी कौन सी है? ए, यानी कि पॉसेस ओनली पीटेड थिकिंगनेस, थिकिंगनेस, ठीक है, केवल गर्तित मोटाई युक्त होते हैं। ऐसे तो बकवास सा क्वेश्चन है, बट फिर भी पेपर वालों ने पूछ लिया तो क्या कर सकते हैं, है ना, कराना पड़ेगा भाई। Which of the following is सैमिम व्यूसर प्लिम। अब ये सैमिम व्यूसर प्लिम बहुत अजीब सा शब्द आपको लग रहा होगा, but this is a scientific name, तो क्या ही कर सकते हैं। मांसाहारी पौधा इन्होंने पूछा हुआ है, हिंदी वाले बच्चों के लिए थोड़ा आसान हो जाएगा।
देखो आपका हिंदी इंग्लिश स्विच करने का ऑप्शन आपका जब आप पेपर देने जाते हो तो होता है। अगर इंग्लिश वाले बच्चे को इंग्लिश का समझ में नहीं आ रहा है तो ऐसा मत सोचना कि मेरी ईगो हर्ट हो जाएगी, मैंने हिंदी में क्वेश्चन पढ़ लिया। तो आप फटाक से ऊपर आपका एक ऑप्शन होता है, ऐसे करके एक ऑप्शन होता है, और ऐसे करके जो ऑप्शन होता है उसमें से आप फटाक से उस पर क्लिक करके उसको हिंदी या इंग्लिश में देख सकते हो। ठीक है भाई, तो जो क्वेश्चन हिंदी वाले बच्चों को समझ में ना आए वो एक बार इंग्लिश ज़रूर पढ़े, क्योंकि इंग्लिश तो आपके पेपर में आनी है। और जो एक बार इंग्लिश वाले बच्चों को पेपर में समझ में ना आए वो हिंदी वाला ज़रूर पढ़े। ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं कि पढ़ने में ही हर क्वेश्चन आप दोनों लैंग्वेज में पढ़ रहे हो और समय निकाल दिया, ऐसा भी नहीं करना है। ठीक है, तो कौन सा इसमें से जो है वो आपका मांसाहारी पौधा है? तो मांसाहारी पौधा आपका ड्रोसर, ठीक है, ड्रोसर, ड्रोसेरा। इसके अलावा मैंने कल आपको एक मांसाहारी पौधा दिखाया था, ये वाला देखो, ये वाला देखो, वीनस फ्लाई ट्रैप है ना, वीनस फ्लाई ट्रैप या सनड्यू है ना, तो ये इसका नाम है। ये देखो मैंने आपको बताया था कि ये ऐसा ऐसा पौधा होता है, इसमें से एक बहुत एक अच्छी धीमी धीमी मंद मंद सी एक खुशबू निकलती है। इस खुशबू से अट्रैक्ट होके क्या होता है, कीड़े मकोड़े, छोटे छोटे बग्स, चींटियाँ इस पे पौधे पे आके ऐसे बैठ जाती हैं। और इस पौधे पे जैसे ही आपकी चींटी या कुछ भी आके बैठता है, ये पौधा ऐसे फटाक से ऐसे बंद हो जाता है। ये ऐसे है तो ऐसे फटाक से देखो ये ऐसे बंद हो जाएगा, तो ऐसे देखो ये बंद हो गया और ये इसके अंदर फंस गया है। अगला पौधा है ये वाला, इस पौधे को कहते हैं आपके पिक्चर प्लांट, इस पौधे को कहते हैं पिक्चर प्लांट। ठीक है, ये एक घड़े जैसा दिखाई देता है, आपको दिख रहा होगा एक घड़े जैसा ये दिखाई देता है। ये देखो, ये देखो इसकी शेप, और इस घड़े के ऊपर ये एक ढक्कन टाइप सिस्टम होता है। ये देखो, ये इसके घड़े का, इस घड़े का ढक्कन है, इस घड़े को ये ढक्कन ऐसे बंद कर लेता है। ठीक है, अब देखो ये क्या होता है, जैसे ही इस पे कुछ आता है, इसमें से भी, इसका भी सेम ही है, जाल बनाने का इसका भी सेम ही तरीका है। इसमें से बहुत एक मंद मंद सी खुशबू निकलती है, ठीक है, और एक बहुत प्यारी सी सुगंध इसमें से निकलती है, जिससे कीड़े मकोड़े सारी चीज़ें इसकी तरफ जो है वो अट्रैक्ट होती हैं। और अट्रैक्ट होके जो है वो तितलियाँ वगैरह भी, जैसे तितलियों को तो आपको पता ही है कि फ्लावर में से जैसे खुशबू आती है तो उससे अपना रस निकालने के लिए फूल के ऊपर जाके बैठ जाती है, उसी तरीके से तितलियाँ इस पे भी आके बैठ जाती हैं। और ये फटाक से अपना ये ढक्कन ऐसे जो खुला हुआ है, इस ढक्कन को ऐसे बंद कर देगा, इस ढक्कन को ऐसे बंद कर देगा और ये चीज़ हो जाएगी कवर। ठीक है, और ये चींटियाँ चली जाएंगी इसके अंदर, और फिर ये चींटियाँ चली जाएंगी यहाँ इसके ऐसे अंदर, और फिर ये इनको हजम कर जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is the middle layer in the root apical meristem that gives rise to the cortex. यानी कि कौन सी जड़ शीर्षत्र विभज्योतक के मध्य परत जो प्रांतजा को जन्म देती है, ऐसी कौन सी जड़ है? तो।
ऐसी कौन सी जड़ है आपकी? ऐसी ऐसी आपकी जड़ है पेरिब्लम। इस रूट के बारे में जितना भी इसमें लिखा हुआ है, सारी ही जो एक एक पॉइंट जो इसमें एक्सप्लेनेशन में लिखा हुआ है, ये सारा ही बहुत इंपॉर्टेंट है। Periblem is the middle layer in the root apical meristem. Apical meristem आपके जो होते हैं, ठीक है, जो छाल वाले जो आपके टिश्यू होते हैं उनको कहते हैं, ठीक है। तो छाल वाले जो टिश्यू होते हैं उनकी जो बीच वाली वो होती है, ठीक है। कैलिस्ट्रोजन एक पौधे की जड़ की नोक पर तेजी से विभाजित होने वाला, अच्छा ये तो इन्होंने सारे के बारे में बताया हुआ है, ठीक है। ये पौधे की नोक की जड़ पे ये कहाँ पाया जाता है, ये कहाँ पाया जाता है, ये कहाँ पाया जाता है, तो ऐसे करके इन्होंने आंसर्स इसमें बताए हुए हैं। लेकिन इसमें आपका आंसर क्या आ जाएगा, इसमें आपका आंसर आ जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि पेरिब्लम। पेरिब्लम इसका आंसर आपका आ जाएगा। Which tissue is responsible for the flexible in the plant? कौन सा टिश्यू ऐसा है जो प्लांट को फ्लेक्सिबल बनाने में सहायता करता है? तो आंसर इज डी, यानी कि कॉलन काइमा। कॉलन काइमा क्या करता है? पौधे को फ्लेक्सिबल होने के लिए हेल्प करता है। आगे बढ़ते हैं। Viscose fibre is obtained from dash. जो विस्कोस फाइबर होता है ये एक सूती सा टाइप का एक कपड़ा होता है। एक्चुअली में ना तो ये सूती होता है, सूत होता है, ना ये जूट टाइप का कुछ होता है। एक अजीब सा पौधा होता है, खड़ा खड़ा सा, सॉरी पौधा कह रही हूँ, एक अजीब सा कपड़ा होता है, खड़ा खड़ा सा टाइप का कपड़ा होता है। यहाँ पे इसकी बनावट देख के आप समझ गए होंगे कि मैं किस कपड़े की आपकी यहाँ पे बात कर रही हूँ। तो ये जो कपड़ा है ये किससे बनाया जाता है? तो ये कपड़ा बनाया जाता है सेलुलोज से। A option number A is the right answer. ये कपड़ा आपका सेलुलोज से बनाया जाता है। Carbon and energy requirements of an autotrophic organism are fulfilled by. एक स्वपोषी जीव की कार्बन और ऊर्जा की आवश्यकता की पूर्ति डैश के द्वारा होती है। अब स्वपोषी अगर जीव है इसका मतलब ऑटोट्रॉपिक है, और ऑटोट्रॉपिक क्या होते हैं? पौधे होते हैं, और पौधे को ऊर्जा और कार्बन कैसे मिलता है? तो फोटोसिंथेसिस से, फोटोसिंथेसिस से। तो option number C is the right answer, option number C is the right answer. आगे बढ़ते हैं। Plants grown of the which of the following places take up carbon dioxide during the night. तो ऐसे कौन से पौधे हैं, ऐसे कौन से स्थान पर उगने वाले पौधे हैं जो रात में कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करते हैं? तो आंसर इज डेजर्ट, रेगिस्तान। रेगिस्तान में उगने वाले जितने भी पौधे हैं वो रात को कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण करते हैं। ठीक है भाई, आगे बढ़ते हैं। Which of the following is not a storage root? इनमें से कौन सी ऐसी रूट है जो स्टोरेज रूट नहीं है? तो आंसर क्या आ जाएगा? आंसर आ जाएगा ब्रीदिंग रूट, यानी कि श्वास जड़। ठीक है, बाकी इनमें से कोई भी जो है वो स्टोरेज रूट नहीं है आपकी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। Dash is the pattern of version on version the blade of the leaf. तो इसमें से लीफ में जो ब्लेड जैसे शिराओं का जो पैटर्न होता है, जैसे ब्लेड जैसे शिराएं लीफ में कौन सी दिख दिख रही हैं आपको, अगर इसमें मैं आपको दिखाऊं तो आपको देखो ये दिख रही होंगी, ये वाली जो दिख रही है, ये वाली शेप आप आपको दिखती है ना पत्ती पे, पत्ती पे ये वाली शेप दिखती है, तो ये वाली शेप को इन्होंने पूछा है कि क्या कहते हैं, जो ब्लेड वाली शेप आपकी पत्ती पे होती है, तो इस शेप को कहते हैं वेनेसन। इस शेप को क्या कहते हैं? वेनेसन। डी इसका राइट आंसर आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, in which part of the plant egg के मेसोफिल सेल्स फाउंड। तो पौधे के कौन से भाग में मेसोफिल कोशिकाएं पाई जाती हैं? तो मेसोफिल कोशिकाएं कहाँ पाई जाती हैं? आपकी लीफ में, यानी कि पत्ती में, पत्ती में मेसोफिल कोशिकाएं पाई जाती हैं। ये इसका एक्सप्लेनेशन है, ये आप पढ़ लेना। और मेसोफिल कोशिकाएं जो हैं वो लीफ ही फोटोसिंथेसिस करती है, तो फोटोसिंथेसिस वाले प्रोसेस में भी बहुत इंपॉर्टेंट आपका भाग ये निभाती हैं। एक मिनट, नेक्स्ट क्वेश्चन है, pineapple is a plain dash. अनानास एक डैश प्रकार का पौधा है, अनानास एक डैश प्रकार का पौधा है। आंसर इसका क्या आ जाएगा? आंसर इसका आ जाएगा क्या? आंसर इसका आ जाएगा सी, यानी कि जीरोफाइट। जीरोफाइट इसका आंसर आ जाएगा। Xerophyte are species of plant that have adaptation to survive in an environment with little liquid water such as desert or an ice or snow reservoir region in the Alps or the Arctic. Example cacti, pineapple, some gymnosperm plant. मतलब ये क्या होता है, ये पौधे ऐसे होते हैं जो हल्के से वैसे उसमें भी रह लेते हैं, मतलब अपने अलग, मतलब कम नमी वाले स्थान पे भी ये रह लेते हैं, ठीक है। बर्फ़ से ढके क्षेत्र में रह लेते हैं, बर्फ़ में उग जाते हैं, ठीक है, आल्प वाले रीजन पे उग जाते हैं, रेगिस्तान में उग जाते हैं, जहाँ पे जीवित रहने के लिए अनुकूलन पौधे अपनी बॉडी को बनाते हैं, वहाँ पे वैसे जीवित रहना पॉसिबल नहीं है, जिसमें थोड़ा तरल पानी वाले वातावरण में, ठीक है, यानी कि कम नमी वाले स्थान पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है इन द प्लांट, अच्छा इसका मैंने ऑप्शन लगा दिया था क्या? नहीं लगाया था, तो ऑप्शन नंबर बी जीरोफाइट में, सॉरी ये देखो उल्टा सीधा कर रखा है, हाँ ये देखो इधर उल्टा सीधा हो गया, जेरोफाइट, इसको ठीक कर लेना भाई, कोई बात नहीं, कभी कभी हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, in the plant kingdom fern and fern allies belong to which group. तो जो फर्न है वो पौधे के उसमें किस ग्रुप से आपके करते हैं? तो जो फर्न है वो आपके क्या होते हैं? टेरिडोफाइट्स होते हैं। फर्न क्या होता है? टेरिडोफाइट्स होते हैं। तो option number D is the right answer. और आपके ये फर्न का मैंने फोटो लगवाया हुआ है, दैट इज फर्न. इस पौधे को कहते हैं फर्न। ये ये देखो इसका पत्ता है, ऐसे काफ़ी सुंदर है पत्ता तो इसका देखने में, तो ऐसे ही आपका फर्न होता है, ठीक है।
आगे चलते हैं। Colour of a plant is green due to the presence of, आपको पता ही है, इसको तो बताना ही नहीं है, क्लोरोफिल। क्लोरोफिल की वजह से ही जो पौधा है उसकी पत्ती का रंग हरा होता है। आगे बढ़ते हैं। The strongest muscle the body is the masseter muscle and is located in the dash. शरीर के सबसे मजबूत मांसपेशी उसके वजन के आधार पर मास्टर्स की मांसपेशी होती है और वह डैश में स्थित है। शरीर के सबसे मजबूत मांसपेशी पूछा है तो शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी आपकी होती है जौ में, यानी कि जबड़े में। पता नहीं ये क्वेश्चन यहाँ कैसे आ गया, क्वेश्चन यहाँ होना नहीं चाहिए वैसे तो, मसल वाले क्वेश्चन उसमें होना चाहिए चैप्टर में, पर कोई बात नहीं, अभी बीच में आ गया तो सोल्व हो गया। ठीक है, तो शरीर की सबसे मजबूत मांसपेशी कौन सी होती है? जबड़े की मांसपेशी सबसे मजबूत होती है। ठीक है, तो आज के क्वेश्चन यहाँ हमारे ख़त्म हो गए हैं भाई। ठीक है, हमारा आपका जो प्लांट किंगडम है वो भी आपका बहुत अच्छे से कंप्लीट हो गया है और हम कल से अपना केमिस्ट्री पे मूव ऑन कर जाएंगे। जितने भी बच्चे आज क्लास में नए जुड़े हैं वो चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर देना, ठीक है, वीडियो को शेयर कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, ठीक है भाई। और जो बच्चे नए हैं उनको नहीं पता होगा कि हमारी जो पीडीएफ्स हैं वो Adroit Classes पे डलती हैं, तो आपको नोट्स वगैरह बनाने की कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ों की पीडीएफ्स आपको यहीं पे मिल जाएगी। कुछ बच्चे ये पूछ रहे थे कि मैडम आप कहाँ से क्वेश्चंस करा रहे हो, तो क्वेश्चंस मैं आपको previous years questions करा रही हूँ, मैं अपने पास से कोई सवाल नहीं करा रही, मैं वो क्वेश्चन करा रही हूँ जो अभी तक टॉपिक वाइज आपके पेपर में किसी में भी पूछे गए हैं। ठीक है, ठीक है भाई, तो thank you so much, next class में मिलते हैं।